माहकाल आदेश मैं चंदनाथ अखुर आप सभी को अपने यूटिब जैनल चंदनाथ अखुरी सिफसक्ति तंपर मंतर के इंदर में स्वागत करता हूं आज मैं आप लोगों के लिए एक जो कुप्त देवी हैं उनके बारे में जानकारी दूगा और उनकी शादना दूगा अब ये देवी कौन है वो बता देता हूं आपको ये देवी है महा भया देवी महा भया देवी शादना इनके विसे में आपने विसे सुना नहीं होगा लेकिन बता देता हूँ जो इनका एक मंदिर है महाद भया देवी का जो की 36 गर्व है और ये साधना आपको कहीं नहीं मिलेगी चाहें ढोड़ लेना गुप्त साधना है और हल जगा ये साधना नहीं मिले दी विधान भी कुपते हैं और इनकी शादना करने से सादक को क्या प्राप्त होता है वो बता देता है कोई शादक मा भया देवी की सादना कर लेता है तो मा भया देवी सादक को एक वर्द प्रदान यानि वर्द देती है और वर्द देने में क्या उसे दिब्वे दिरस्टी प्रदान करती है यानि बर्द देने के बाद दिब्वे दिरस्टी प्रदान करेंगी वर्द में ही दिब्वे दिरस्टी देंगी वो और सादक अगर कोई भी सादक की सादना कर लेता है तो उसकी आँखों से कोई चीर्ज भी ओजल नहीं रह सकती जमीन के नीचे की भी सारी चीजे वो देख सकता है कहीं भी कोई भी छीपी चीज भी देख सकता है उसकी आप उसे कोई चीज ओजल नहीं होगी किसी का भी भूद भविश्य से बता सकता है किसी का भी भूद भविश्य से बता सकता है किसी के भी से में भी कोई भी जानकारी चाहिए तो सटीक जानकारी देती है और इनकी शादना करने से एक और बर मिलता है वो बर यह होता है कि यह अपने शादक को शदा योबन यानि की योबन यंग रहने का वर्दान देती है बुड़ाफा शादक के करीब से नहीं कुछ रहेगा यानि उमर तो ढलती हलकी दिखाई यानि एक आम व्यक्ति की उमर ढलती है समय के साथ लेकिन एक सादक की उमर ढलती है उमर होगी लेकिन जो आकरसन होगा वो अगर चालिस की उमर है तो आकरसन रहेगा पच्चिस-तीस का इनकी शादना गन्ने के बार में सादक को कभी भी किसी प्रिकार का जो आकरसन यानि की कमजूरी महसूस नहीं होती है उनकी शादना गन्ने बड़े ही दुल्लब सादना है दिब्य दिरश्टी तो ला जवाब इसा कोई काद नहीं जो आप इनके माद्यम से नहीं कर सकते हैं और यह दिब्य दिरश्टी प्रदान करती है और साथ में कोई चीड पढ़ाल्द देती है अब वो क्या दे में यह सादक उनहीं के ऊपकर है क्या प्रदान करें वो सादक को कुछ भी दे सकती है बद अपनी मर्जी से देती हैं यह नहीं आप अपनी मर्जी से नहीं मांग सकते हैं दिब्यदेश्टी तो देती ही देती हैं और इनके माद्धियम से ऐसा कोई काम है नहीं जो ना संपन किया जा सकता हो और यह बन सकती तो प्रदान करती ही करती है उसके जीवन में खुसी आ जाती है सादक के और शम्मोहन सक्ति बढ़ जाती आकर समल बढ़ जाता है सादक के जो आखों में और दुसरी बात कि लोग जुड़ने लगते हैं सभी लोग बात मानते हैं सादक की जो भी व्यक्ति सादना को करेगा उसकी बात बड़े ध्यान से सुनते हैं एक ऐसे चिपक जाते हैं उस व्यक्ति से जैसे अगर कोई भी व्यक्ति बात रख रहा है सादक ये सादना को करने के बाद में तो उसकी बात में एक चिपक होगी मैगनेट की बाती हर व्यक्ति उसकी बात ध्यान से सुनेगा समझे नहीं पाएगा यार ऐसा क्या है इस व्यक्ति के अंदर जो मैं खिचा जा रहा हूँ वड़ी ही दुल्दा वो लाजवाब साधना है जितनी भी मैं साधना की तारिफ करूं कमी कम है अब यह साधना तो जानकारी हो गई और यह साधना गुरु सवाब की साधना है और समसान में की जाने वाली साधना है यह साधना घर पे नहीं की जा सकती तो इस साधना को जो भी लोग करें समसानी की दिया है सोच समझ के करें गुरु मार्ग द्रसन में करें या गुरु से आज्ञा लेके करें और इस साधना में आसन की लन वगेदा लगाना अनिवाद्य है और ये साधना जो है आपकी 21 दिन की साधना है और 21 दिन में आपको शवालाग जाब करना है करना क्या है मैं आपको वो बता देता हूँ कि ये समसान में साधना करने हो और ये साधना बहां करने है आपको जहां पे चिता जलाई जाती है तो चिता के जो आप बैठेंगे सिर्याने को बैठेंगे वहाँ पे जाके दीपक प्रिजलित करें घी का शराप का या फिर तिल के तेल का आसन कुशा का अपने चादो उर्पास घेरा लगा लें बंदन लगा लें और भोग में शराप साथ पिरकार की मिठाई साज जोड़े लोंग के साथ वता से एक पान यह भोग है इसमें साधना में जो साधना आप किसी भी सनिवार से सुदू कर सकते हैं साधना गाल में ब्रह्म चार रहने वाद हैं नोन वेच का इस्तमाल नहीं करना है साधना गाल में जो अनुबाव हों सिवार अपने गुरू के किसी से सेहर नहीं करने हैं और साधना आप संकलब लेकर भी कर सकते हैं और बिना संकलब के भी साधना आपको रात्तिरी दस बजे के वास सुरू करनी है साधना दस बजे के वास सुरू करनी है और इस साधना को बही करना है जहां चिता जलाई जाती है दीपक आपका तिल के तेल का या घीयो सराब से इसमें दिसा आपकी डक्षण यहेगी यानी चिता के जहां चिता पे बैठना है आसन कुसा का माला रुद्राक्ष्टी वस्तर काले 11 दिन में वो 21 दिन में सवाला जाप करना है साधना के बिसे में किसी को बताना नहीं है सिवाए अपने गुरू के और जब यह दर्सन देती है उग्रसवाब की साधना इसमें अनुवब बड़े डिफिकल होते हैं तो सोच समझ के करें अनुवब में कुछ भी हो सकता है किसी भी पिरकार के अनुवब हो सकते हैं साधना के अंतिम दिन आपको बही 11 माला से आहुती करनी होती है। आहुती में वही आपको जो आहुती में आपको हवन सामक गिरी, जो, कूगल, इलाईची, काले तिल, चीनी, शक, चीनी, घी, शराब, और आपका चमेली का तिल और गुलाब के फूल, हो शके तो कमल के फूलों से करें। और नहीं मिलें तो कुलाब के फूलों से आहुती करें। और आहुती करते ही शादक को प्रिटेक्ज दर्सन देती हैं, जो की मा, यानि की महा अभादेवी, मा भयादेवी, और वड़ी ही बेतिन साथना है, और लाजवाब साथना है। हिरीम महा वाष्टमी स्वाहा मत्रेवा सुने हिरीम महा वाष्टमी स्वाहा और च्छोटा सा मन्त है सिंपल सा मन्त है कोई की साधक बड़े ही अराम से कर सकता है और अपने जीवन को बदल सकता है और दुसरों का भी जीवन बदल सकता है जन का ल्यान भी कर सकता है जिस तरी यहां भया देवी की शादना जो कि यहां को डोनने से भी नहीं मिलेगी तो आशा करता हूं कि वीडियो परसंद आई होगी परसंद आई हो तो लाइक करें सेर करें कमेंट करें जादे से जादा सेर करें ताकि लोग जादे से जादा यानि की लाव उठा सकें तो अब जिन लोगों को खुशा आशन ओत्राक्ष की माला या फिर कमल गठिक की की एसफाटिक की यह की की चंदन की यह फिर तुल्सी की जिस जिन लिज लोगों को चाहिए वो हमाई शन्सता के नमार पर Cont inflammation कर सकता है और नमात हमादा भॉइ है नाय tutto कर, तो आशा करता हूँ वीडियो परसंद आई होगी परसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट सब करें तो जब तक के लिए जैसरी महाकाल